जम से सती मया से बिच्छो हुआ है महराज जम से मा सती ने तन त्यागा है तम से भगवान संकर के मन में बैराग आ गया इधर उधर जहां जहां जाते हैं भगवान की कथा सुनते हैं गाते हैं कि बल एक ही काम भगवान संकर का ये नेम प्रेम देखा महाराजी एक दिन राम जी प्रसंद हो गए आकर संकर भगवान के सामने प्रगट हो गए प्रगटे रामुकृतक ग्रपाला रूपसील ने दीते जविसाला रागव सरकार प्रगट हो गए और माता पारवत्ती के जनम की पूरी बात सुना दी सब कुछ बता दिया और कह दिया क्या हे भगवान संभो अब बनती मम सुनहु सिब जो मुपर निजने है जाए विवाहों सेल जहीं यह मुहिमां के दियो जैसे ही राम जी ने ये कहा तो भगवान संकर कहने लगे अर्या क्या सिर परनात तुमारी तुम सब भाती परमहित कारी तुम सब भाती परमहित कारी उसी समय सब्तर सी आ गए महराज सब्तर सी उने आ करके महराज बड़ी प्रकार से रामचंद्र जी अंतर ध्यान हो गए और महराज बगवान सिब जी के पास महादेव जी को अत्यंत इतनी सुंदर सुंदर बचन क कहैं और महाराज ह 뭔 संकरने कहा जाओ तो पारवथी की प्रक्षा लों शबस्तरी कहें कहें पारवथी मयां के पास पुंच गई शपन ना आ यह सब्सक्रिशी के ने में कहां अजने के काहिं को फाहिए कुंधर का अच्छा निस्ञत नहीं हैं संकर भगवान उनके पास तो रहने तक का घर नहीं है हमने तुमको ऐसा पर ढूड़ रखा है जो बैकुंध में रहता है भीताम बंधारी चक्र बंधारी भगवान विश्णू को हमने तो बार लिए चुन रखा है महराज सबतरसियों ने सवभात परिक्षा ली जाकर बगवान संकर को बताया बगवान संकर कहते हैं ब्राम्हन का वेज बना कर खुद भी परिक्षा लेने गए मा कि जाकर के जहां मातब कर रही थी उसी सरोबर में डूबने लगे तो माने देखा माने देखा कि क्या करूं, यह ब्राप्मन दूब रहा है, मर जाएगा माने सोचा कि मैं तब कर रही हूँ और परपुर्स को इस परस करना ये इस तरी के लिए बरजिस्त है मेरा तो व्रद भंग हो जाएगा, मेरी तबस्या खंडित हो जाएगी माने कहा चलो इस जनम में खंडित हो जाएगी, फिर से जनम लूँगी दूसरा, फिर तब करूँगी, फिर सिवजी को प्राप्त करूँगी, लेकिन सबसे बड़ा तब तो यही है कि मरते हुए को बचाना, यह ब्राम्हन मेरे आगे मर जाएगा, माने तहाए एक जनम में परिक्षा लेने कहे थे, भगवान संकर प्रकट हुए और परदे दिया जाओ देवी, हमने तुम्हें सुईकार किया, महराज संपुर्ण रूप से परिक्षा हुई, उसके बाद महराज, भगवान संकर, अब इदर सब देवता लोग परिशान क्यों, महराज एक तारका संपूर्ण तरलोगी पर अपना सासन कर लिया, देवताय लोग मारे मारे इदर दर भटकने लगे, तो भगवान संकर के पास महराज, सब के सब देवताओं ने विचार गिया, संकर जी के पास चलो, महराज विश्नु, मुरंभा, इंद्र इंत्यादी, सब देवता, लेकर जाएं तो सब दूर खड़े हो गए, अब समय से कोई कहें, आगे तुम जाओ, आगे तुम जाओ, क्योंकि पता है, कि धर तो जाओ, तो तीसरी घुलेगी सीधी, क्योंकि समाधी में रहते हमेशा, और तीसरी खुली तो हाल वोई होना जो कामदेव का हुआ, इसलिए मरने से हरादमी डरता है महराज, कहीं का देवता अंदर आगे जाने को तैयार में, सब कहें आगे तुम जाओ, आगे तुम जाओ, तब सब के सब एक सांस मेल करके गए महराज, प्रमाजी तुम द्याओ करो जल्दी, क्यों, बहुत भगवान संकर के विवाय होगा, तब ही तो ह महराज, एक स्वर में आबाद लगाई, भगवान संकर की समाधी खुली, भगवान संकर ने कहा, कहो, तो सब की चाहिए कि आप एक बार विवाय होगा, और कोई नहीं है विवाय के लायक, कहा नहीं प्रभू, आप कही विवाय देखना चाहते हैं, अच्छा, महराज, आप कही दिभाह देखना चाहते हैं, भगवान संकर ने का ठीक है, समझ गए हमें, क्यों, ये देवता लोग महराज सब के सब अच्छे खुटपिट के आए थे, हाँ, तार का जुन्य जम के गुटाई करी थी महराज, इसलिए भगवान संकर के पास आए लिवा, ब्याव हम्रो होए और खुजी तुम्हे होए, ये भी कोई बात, लेकिन भगवान संकर तो महराज जगत के रक्षक है महराज, भगवान संकर ने सहमती प्रदान की, जैसे ही सहमती प्रदान करी है महराज, कहते हैं, पत्री का सब्तरशियों को दी, सब्तरशिय लेकर के आए है, ब्रम्हा तो हो गई, अब महराज सब भगवान संकर के बिबाह की जो है सब तैयारियां होने लगी, अब अपने घर बिबाह होता है, तो महराज कितने प्रकार के रीती रिस्म होते हैं, धाम में भी महराज कितने प्रकार के रीती रिस्म हो रहे हैं, महराज महिंदी चल रही है, तो हल् ना मामी ना काकी ना ताई ना चाहती ना बेर अब खर्मटी ले बे कौन जाए इनके तो सब रिस्तेदार भूत और भूतनिया तो महराज किसी ने कहा माटी ले ने कौन जाए तो बोले भाईया भागा की खर्माटी ले ने भूतनिया यही है